सभी व्यूअर्स को मेरा यानी Dhiraj Awasthi का नमस्कार। तो ये video polar equation of conics का पार्ट नंबर टू है। इसके पिछले वीडियो में हम लोगों ने polar equation of conics का जो मेन जनरल इक्वेशन होता है उसको डेराइव किया था, और जैसा कि आप हेडिंग में देख सकते हैं कि ये उसी वीडियो का पार्ट नंबर टू है। इस वीडियो में हम लोग polar equation of conics के वेरियस कॉन्सेप्ट्स को कवर करने वाले हैं। वो कौन-कौन से आर्टिकल्स हैं, आइए ज़रा उन पर नज़र डाल लेते हैं। पहले कॉन्सेप्ट में हम लोग कोनिक के दो केसेस होते हैं, जो कोनिक की इक्वेशन होती है उसके दो केसेस होंगे, उन केसेस का डिस्कशन करेंगे। Second article that we will cover in this video is equation in case of tilted axis. इस केस में हम लोग conics की उस स्थिति का अध्ययन करेंगे जिसमें एक्सिस तिरछी हो जाती है, किसी एंगल पर झुकी हुई होती है, तो उस केस में conics का इक्वेशन किस तरह से चेंज होता है, इस बात को हम लोग सीखेंगे इस पॉइंट में। तीसरे पॉइंट में हम लोग equation of directrix को जानेंगे, यानी सभी केसेस में, चाहे वो पहला केस हो या दूसरा केस हो, हमारे कोनिक की डायरेक्ट्रिक्स का इक्वेशन कैसे लिखा जाता है, उसको याद करने की ट्रिक्स क्या होती हैं, इस बात का हम लोग पूरा थॉरोली स्टडी करेंगे। और चौथे और आखिरी पार्ट में हम लोग अलग-अलग प्रकार के जो हमारे conics होते हैं, जैसे कि पैराबोला की इक्वेशन कब रिप्रेजेंट होगी, ellipse की इक्वेशन को हमारा जनरल इक्वेशन जो है वो कब निरूपित करेगा और कब हमारे जनरल इक्वेशन से hyperbola रिप्रेजेंट होगा, यानी जो अलग-अलग टाइप के इक्वेशंस होते हैं उनमें विभेद करना हम लोग सीखेंगे इस चौथे आर्टिकल में। So this is going to be the content of this video. चलिए तो पहले कॉन्सेप्ट को स्टडी करने जा रहे हैं, जिसमें कि हम लोग कोनिक के पोलर इक्वेशन के दो केसेस होते हैं उनको जानेंगे। The first case is when the directrix lies in the positive direction of the pole, यानी कि पहला केस हमारे कोनिक का वो होता है जब कोनिक की डायरेक्ट्रिक्स पोल के पॉजिटिव डायरेक्शन में लाई करती हो। अगर ये हमारा पोल है जिसको, जिस पर फोकस होता है और ये कोनिक का कर्व है, तो डायरेक्ट्रिक्स इधर लाई करनी चाहिए, यानी ये जो डायरेक्शन है आप देख सकते हैं पोल के सापेक्ष ये पॉजिटिव दिशा है। तो पहचान फर्स्ट केस की ये है कि जब आपकी डायरेक्ट्रिक्स जो है, ये जो डायरेक्ट्रिक्स आप देख रहे हैं ये पोल के पॉजिटिव डायरेक्शन में लाई करती हो। जो ये दिशा है ये नेगेटिव डायरेक्शन होगी पोल के सापेक्ष, और जो ये दिशा आप देख रहे हैं ये पॉजिटिव डायरेक्शन होगी पोल के सापेक्ष। So the first case is when the directrix lies in the positive side, positive direction of the pole. और इस पहले केस में इक्वेशन क्या होती है कोनिक की, इक्वेशन को हम लोग पिछले पार्ट में, वीडियो के पार्ट फर्स्ट में हम लोग डेराइव कर चुके हैं, आप जा करके उसको चेक कर सकते हैं, link are given in the description. तो L by R is equal to one plus E cos theta, ये फर्स्ट केस की इक्वेशन है और इसमें एल क्या होता है, सेमी लेटस रेक्टम होता है, ये सारी चीज़ों को पिछले पार्ट में क्लियर करा दिया गया है। और यहाँ पे जो स्मॉल ई है ये एसेंट्रिसिटी होती है कोनिक की।
After that let's come to the second case. Second case में बिल्कुल अपोजिट चीज़ होने वाली है कि जो डायरेक्ट्रिक्स होगी वो पोल के नेगेटिव साइड में लाई करेगी, यानी सिचुएशन कुछ इस तरीके से होगी। ये आपकी पोलर एक्सिस हो गई। सपोज करिए ये पोल है जो कि कोनिक का फोकस भी होता है, ये कोनिक का कर्व है और डायरेक्ट्रिक्स इस तरफ है। ये जो लाइन है ये डायरेक्ट्रिक्स है और आप देख सकते हैं कि ये पोल की बैक डायरेक्शन में, पीछे की दिशा में है और ये जो पीछे वाली डायरेक्शन है ये नेगेटिव डायरेक्शन होती है with respect to the pole. यानी सेकंड केस में पोलर इक्वेशन जो होती है कोनिक की, उसमें क्या बदलाव आएगा, केवल एक चेंज करना है फर्स्ट केस में कि ये जो फर्स्ट केस में प्लस ई आप देख रहे हैं, यहाँ पे प्लस ई के स्थान पर आपको माइनस ई कर देना है। The only change is this, that you have to use minus e in case of, in place of plus e, and this, uh, way we, you will get the equation in the second case of conic. तो इस पूरे कॉन्सेप्ट का सार ये है कि जब भी किसी क्वेश्चन में या किसी फार्मूले में सेकंड केस का कोनिक आपको मिलेगा तो फर्स्ट केस के फार्मूले ही आपको सिर्फ याद रखने हैं, यानी जो रट के रखने हैं वो फार्मूले सिर्फ फर्स्ट केस के होंगे। और इन केस आपको सेकंड केस की ज़रूरत पड़ती है तो फर्स्ट के फार्मूलों में बस केवल इतना करना होता है कि प्लस ई की जगह किसी भी फार्मूले में, अभी आपको, आगे इसके एग्जाम्पल्स भी मिलेंगे कि फर्स्ट केस के फार्मूले में प्लस ई को बस आप माइनस ई कर दीजिएगा, चाहे वो डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशंस हों, चाहे वो किसी भी चीज़ की इक्वेशन हो। जब आपको सेकंड केस के फार्मूले को बनाना हो तो केवल इतना करना होगा कि फर्स्ट केस के फार्मूले जो कि आपको याद हैं उनमें प्लस ई के स्थान पर आपको माइनस ई रखना होगा। चलिए अब बात करते हैं दूसरे कॉन्सेप्ट की, जिसमें हम लोग इंक्लाइंड एक्सिस का केस पढ़ेंगे। तो जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं कि जो हमारे कोनिक की एक्सिस है, ये कोनिक की एक्सिस है और ये जो है ये पोलर एक्सिस है। तो एक्सिस ऑफ कोनिक ये लाइन होती है और ये इनिशियल लाइन से टिल्टेड है, झुकी हुई है एक एंगल लैम्डा पर। तो इस स्थिति में आपको इक्वेशन याद रखने का तरीका मैं बताता हूँ कि पोलर इक्वेशन होती है L by R is equal to one plus E cos theta. ये इक्वेशन होती थी, मतलब जब सीधा एक्सिस होती थी हमारी। तो आपको करना क्या है कि बस थीटा में थीटा माइनस लेमडा कर देना है, थीटा की जगह आपको थीटा माइनस लेमडा कर देना है।
और अगर यही केस सेकंड केस का हो, सेकंड केस का कोनिक हो हमारा, लाइक इस तरीके से आप देख सकते हैं ये सेकंड केस वाला कोनिक है जो लिम्डा एंगल पर उसकी एक्सिस टिल्टेड है, झुकी हुई है। तो जो सेकंड केस का इक्वेशन बताया गया था L by R is equal to, second case में प्लस ई के स्थान पर माइनस ई यूज होता है, तो माइनस ई कॉस थीटा होना था, लेकिन हमें चेंज क्या करना है कि थीटा की जगह थीटा माइनस लेमडा कर देना है। तो सभी इक्वेशंस में इसकी ट्रिक ये है कि टिल्टेड एक्सिस के केस में आपको सभी फार्मूलों में थीटा की जगह रिप्लेसमेंट कर देनी है थीटा माइनस लेमडा, और ये चेंज सारे ही फार्मूलों में लागू होगा। किसी भी चीज़ का इक्वेशन लिख रहे हो आप, चाहे वो कोनिक का इक्वेशन हो या डायरेक्ट्रिक्स के इक्वेशन हो या कोनिक से रिलेटेड किसी भी चीज़ का इक्वेशन हो और उसमें एक्सिस तिरछी हो, तो हर जगह पर यही रूल लागू होगा कि थीटा को थीटा माइनस लेमडा कर देना होगा, जहां लेमडा वो एंगल है जिस एंगल से कोनिक की एक्सिस टिल्टेड है। चलिए अब बढ़ते हैं तीसरे कॉन्सेप्ट की ओर, जिसमें हम लोग दोनों ही केसेस में, चाहे वो फर्स्ट केस हो चाहे वो सेकंड केस हो, अलग-अलग टाइप के कोनिक की डायरेक्ट्रिक्स का इक्वेशन लिखना और याद करना सीखेंगे। तो ये सिचुएशन होती है जो फर्स्ट केस में हमारा कोनिक होता है। तो कोनिक की इक्वेशन तो होती है L by R is equal to, as you know, one plus E cos theta. ये तो होगी हमारे कोनिक की इक्वेशन, और एक बेसिक सा चेंज बस करेंगे तो डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन आ जाएगी। Equation of directrix in this case is L by R is equal to E cos theta. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो कोनिक का इक्वेशन है उसमें से सिर्फ वन को हटा लिया गया है। कोनिक के इक्वेशन में से सिर्फ इस वन को कम कर दीजिएगा तो एल बाई आर और ई कॉस थीटा इतना पोर्शन बस आपको लेना है और वन को आपको हटा देना है। तो वन को छोड़ करके बाकी जितनी इक्वेशन होती है वही डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन होती है, L by R is equal to E cos theta. अब चलिए जरा सेकेंड केस में देख लें कैसे होता है। सेकेंड केस का जो आपका कोनिक होता है वो इस तरफ होता है, फोकस यहाँ होती है और डायरेक्ट्रिक्स यहाँ होती है। और इसमें जो कोनिक की इक्वेशन होती है सेकेंड केस में वो आपको बताई गई है कि उसमें प्लस ई के स्थान पर माइनस ई होता है, L by R is equal to one minus E cos theta. तो अगर इस केस में आपको डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन चाहिए तो डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन में वही रूल है कि बस आपको वन को नहीं लेना है और बाकी माइनस ई कॉस थीटा को ले लेना है।
तो जो ये इक्वेशन आप देख रहे हैं, सिर्फ वन को एक्सक्लूड करने के बाद जितनी इक्वेशन बचती है वो डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन होती है। तो ट्रिक बहुत सिंपल है, जिस भी केस का कोनिक हो, चाहे फर्स्ट केस का हो चाहे सेकंड केस का, कोनिक के इक्वेशन से सिर्फ जो वन होता है उसे आपको हटा देना है, बाकी जो कुछ भी बचेगा वो डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन ही होगी। अब इसमें देख लीजिए कि अगर टिल्टेड वाले केस में डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन चाहिए हो तो क्या होगा। टिल्टेड में आपको अभी एक ट्रिक बताई थी कि अगर थीटा एंगल पर झुकी हुई है एक्सिस कोनिक की, तो जो भी इक्वेशन हो उसमें थीटा के स्थान पर चेंज क्या हो जाता है, थीटा माइनस लेमडा कर देते हैं, या लेमडा ही वो एंगल है जिस पर एक्सिस टिल्टेड होती है। तो ये डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन टिल्टेड के केस में बाकी सब कुछ वैसा ही रहेगा, केवल थीटा की जगह पर आप क्या कर देंगे, थीटा माइनस लेमडा। तो टिल्टेड के केस में डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन आ गई। सेकेंड केस हो और एक्सिस टिल्टेड हो और डायरेक्शन, डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन चाहिए हो, तो बाकी डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन कैसे लाएंगे, कोनिक के इक्वेशन में से वन हटा के लाएंगे। और टिल्टेड होने का इफेक्ट ये आएगा कि थीटा के स्थान पर थीटा माइनस लेमडा कर दिया जाएगा। यानी ये कॉन्सेप्ट इसीलिए डिस्कस की जा रही हैं कि कुछ ये ट्रिक्स यदि आप याद रखते हैं तो आप किसी भी केस का फार्मूला रेडीली क्रिएट कर लेंगे, आपको सारे फार्मूले अलग-अलग रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। So in the last part of the video we are going to clear this concept कि हम लोग जनरल इक्वेशन से अलग-अलग conics को कैसे पहचानेंगे। तो लाइक जनरल इक्वेशन हमारी है L by R is equal to one plus E cos theta. Now you know that this equation represents any of the conics. ये जनरल इक्वेशन है, ये किसी भी कोनिक को रिप्रेजेंट करती है और जो फर्स्ट केस होता है वही मेन केस माना जाता है। जब तक अलग से कुछ स्टेटेड ना हो, कुछ अलग से इंफॉर्मेशन ना हो क्वेश्चन के अंदर कि सेकंड केस की बात हो रही है, then always we take it for granted कि हमें फर्स्ट केस को ही मेन केस मान के उसी इक्वेशन को हर जगह पर यूज़ करना होता है। तो डिस्टिंग्विश करना बहुत आसान है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि अगर एसेंट्रिसिटी की वैल्यू वन है तो हमारा कोनिक क्या रिप्रेजेंट होगा, उससे पैराबोला रिप्रेजेंट होगा। यानी अगर आपके क्वेश्चन में कोनिक का नाम न लेकर के सीधे पैराबोला का नाम ले, यानी क्वेश्चन हमारा पर्टिकुलरली पैराबोला के बारे में हो, तो अभी तक आपने जितने इक्वेशन पढ़े हैं उन सभी इक्वेशंस में बस आप ई के स्थान पे वन कर देंगे। जैसे कि इक्वेशन की बात करें तो L by R is equal to one plus cos theta अगर लिखा हुआ है, यानी कि यहाँ ई क्या हो चुका है, ई वन हो चुका है, तो बस हम जानेंगे कि ये इक्वेशन पैराबोला की है। अब यहाँ पर आपको बता दें कि ellipse और hyperbola की इक्वेशन में ई की कोई फिक्स या कांस्टेंट वैल्यू तो नहीं होती है। वहाँ पहचानने का एक ही तरीका होता है कि अगर ई की वैल्यू लेस देन वन है, यानी ई जो है एसेंट्रिसिटी अगर उसका मान एक से कम है तो उससे ellipse का पता चलेगा, हालांकि उसकी कोई फिक्स वैल्यू नहीं है पैराबोला की तरह।
और अगर ई की वैल्यू का हमें इंफॉर्मेशन मिले कि वो एक से बड़ी होने जा रही है तो उससे हम पहचान कर पाएंगे कि हमारा जो कोनिक है वो पर्टिकुलरली hyperbola है। हालांकि यहाँ पर एक स्पेशल hyperbola होता है जिसकी बात हम करना चाहेंगे, जिसे रेक्टेंगुलर hyperbola कहा जाता है। बहुत कम रेयरली क्वेश्चंस में हमें इसकी भी ज़रूरत पड़ती है। तो रेक्टेंगुलर hyperbola क्या होता है उसके लिए तो किसी अलग टॉपिक में अलग वीडियो में हम लोग बात करेंगे, अभी डिटेल्स में नहीं जा सकते। लेकिन इतना आपको अभी बता देना चाहेंगे कि रेक्टेंगुलर hyperbola की एसेंट्रिसिटी फिक्स्ड होती है and it is root two. Rectangular hyperbola जो होता है, जिसको हिंदी में समकोणीय hyperbola या समकोणीय अतिपरवलय कहते हैं, उसकी एसेंट्रिसिटी फिक्स होती है and it is e is equal to root two. तो अगर हमारे पोलर इक्वेशन में हम ई की जगह रूट टू रख देंगे, like one plus root two cos theta, तो ये इंडिकेट करेगा कि ये इक्वेशन hyperbola की तो है ही, क्योंकि रूट टू की वैल्यू होती है वन पॉइंट फोर वन फोर जो कि एक से बड़ी है। अगर एसेंट्रिसिटी एक से ज़्यादा है तो डेफिनेटली इट इज़ hyperbola. लेकिन hyperbola का एक बहुत ही स्पेशल केस होता है रेक्टेंगुलर hyperbola, और रेक्टेंगुलर hyperbola की एसेंट्रिसिटी पर्टिकुलरली रूट टू होती है, फिक्स होती है उसकी वैल्यू। इसलिए अगर किसी क्वेश्चन में रेक्टेंगुलर hyperbola का जिक्र आता है then you will use root two as the value of e. तो इस वीडियो में हम लोगों ने इन कॉन्सेप्ट्स को सीखा कि केसेस क्या होते हैं कोनिक के, कब उसमें प्लस ई का यूज़ होगा, कब माइनस ई का यूज़ होगा। फिर हमने टिल्टेड एक्सिस का केस पढ़ा कि अगर हमारा कोनिक जो है वो तिरछा है तो इक्वेशन में क्या चेंजेस आएंगे, थीटा माइनस लेमडा को यूज़ करना होगा। तीसरे पार्ट में हम लोगों ने डायरेक्ट्रिक्स के इक्वेशन लिखना सीखे और अलग-अलग केसेस को भी डिस्कस किया कि टिल्टेड में डायरेक्ट्रिक्स कैसे लिखेंगे। और फाइनल पार्ट में हम लोगों ने, अ, ये देखा कि पर्टिकुलरली पैराबोला कब, कब रिप्रेजेंट होगा, जब सभी इक्वेशंस में हम ई की जगह वन लिख देंगे। और ellipse और hyperbola के लिए ई की कंडीशन होंगी लेस देन वन या greater than one. Rectangular hyperbola का केस भी हम लोगों ने देखा। तो इस वीडियो में आज के लिए इतना ही। See you in the next video. Thank you.